दोस्तों, हमारे देश को स्वतंत्र हुए चौहत्तर साल हो गए हैं। आज हमारा देश किसी की गुलामी नहीं कर रहा, लेकिन मैं मानता हूँ कि हम लोग आज भी पूरी तरह से फ्री नहीं हो पाए हैं, क्योंकि यहाँ की मेजोरिटी पॉपुलेशन आज भी पैसे की गुलामी ही करती है। पुअर एंड मिडिल क्लास वाले लोगों को financial knowledge ना होने के कारण अपनी पूरी लाइफ वो जॉब करते हैं जो उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है। मैं कुछ दिनों पहले ही अपने कजिन को मिला था, हम लोग बातें कर रहे थे तो वो मुझे समझा रहा था कि जिम्मेदारियों के कारण उसके पास मंथ एंड आते आते बैंक अकाउंट में काम चलाने लायक भी पैसे नहीं बचते। वो अपनी पहली जॉब में नौ साल पहले ज्वाइन हुआ था और उस वक्त सैलरी एट थाउजेंड थी। आज नौ साल बाद उसको फोर्टी थाउजेंड की सैलरी मिलती है, लेकिन नौ साल पहले जैसे उसकी फाइनेंशियल कंडीशन थी, आज भी सेम कंडीशन है। उसको ये नौकरी पसंद तो नहीं है, लेकिन ये नौकरी को करना उसकी मजबूरी है और ये कंडीशन हर मिडिल क्लास वाले की होती है। सैलरी एक ऐसा जाल है जो हमारे ड्रीम्स को भुलाने के लिए चुकाई जाती है। तो आज हम जानेंगे कि कैसे हम कुछ Simple Steps अपना के और पैसों के बारे में बेसिक नॉलेज लेके अपने ड्रीम्स पूरे कर सकते हैं और पैसों के लिए काम करना भी छोड़ सकते हैं। जो जानकारी हम आपको देने वाले हैं वो जानकारी के लिए फाइनेंशियल एडवाइजर्स और वेल्थ मैनेजर बहुत बड़ी फीस चार्ज करते हैं और हम ये जानकारी आपको फ्री में दे रहे हैं ताकि आपकी financial knowledge बढ़ सके। हमारी एजुकेशन सिस्टम बहुत पुरानी है। वो टाइम दुनिया में इंडस्ट्रियलाइजेशन का टाइम था। उस समय बड़ी फैक्ट्रीज बन रही थी, तो उस टाइम के अमीर लोगों को ऐसा लगा कि उन्हें काबिल और एजुकेटेड वर्कर्स की जरूरत पड़ेगी और इसीलिए स्कूल और कॉलेजेस की शुरुआत हुई। और उस टाइम छात्रों को ऐसी ट्रेनिंग देने लगे कि वो हर एक काम बिना सवाल जवाब किए ही परफेक्ट काम कर सके। और फैक्ट्रीज के मालिक यही चाहते थे कि शिक्षा व्यवस्था को ऐसा बनाया जाए कि छात्रों को ऐसा लगे कि उनके लिए फायदेमंद है और उन लोगों के लिए नई अपॉर्चुनिटीज मिलेगी। मतलब कि उस टाइम एजुकेशन की सिस्टम अमीर लोगों द्वारा वर्कर्स प्रोड्यूस करने की एक मशीन की तरह था। और खेद की बात यह है कि हम लोग आज भी वही एजुकेशन सिस्टम को चलाते आ रहे हैं और मेरे ख्याल से वो मीनिंगलेस है। आज दुनिया के बहुत सारे अमीर लोग इस एजुकेशन सिस्टम को पसंद नहीं करते, जिनमें Warren Buffett, Elon Musk, Robert Kiyosaki जैसे बड़े नाम शामिल है। रॉबर्ट कियोसाकी तो ओपनली ये कहते हैं कि एजुकेशन सिस्टम हमें गरीब कैसे बने रहना है ये सिखाती है। रॉबर्ट कियोसाकी की book why A students work for C students, जिसमें ये लिखा है कि जो स्टूडेंट स्कूल में अच्छे ग्रेड्स लाते हैं वो आगे चल के उनके लिए काम करते हैं जो अच्छे ग्रेड्स नहीं लाते। स्कूल और कॉलेजेस में फाइनेंशियल एजुकेशन का नॉलेज ऑलमोस्ट जीरो दिया जाता है, जिसके चलते हमें फाइनेंशियल स्ट्रगल करना पड़ता है। इसीलिए आज कई लोगों में पैसे की कम नॉलेज होती है। अब हम मेन मुद्दे पे आते हैं और तीन Simple Steps की बात करते हैं जो आपको financial freedom achieve करने में काम आएंगे।
स्टेप नंबर वन है गोल सेटिंग। यहाँ मैं फाइनेंशियल गोल्स की बात कर रहा हूँ। सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि आपको फाइनेंशियली फ्री होने के लिए कितने रुपयों की जरूरत पड़ेगी, कितने रुपये आपको चाहिए कि जिससे आप उतने पैसे इनकम के तौर पर कमा सके और जिससे आपके सारे एक्सपेंसेस बिना काम किए ही कवर हो सके। आपको डिटेल में समझाने के लिए एक एग्जांपल देता हूँ। ग्रांट सबाटियर अपनी फेमस बुक financial freedom के लिए जाने जाते हैं। एक समय था जब ग्रांट पूरी तरह से गरीब हुआ करते थे। 24 साल की उम्र में अपनी जॉब से निकाले जाने के बाद ग्रांट अपने पेरेंट्स के साथ रहने लगे थे। बैंक अकाउंट में सिर्फ 2.26 डॉलर ही बचे थे और एक न्यू जॉब ढूंढने के लिए उनके पास बस तीन महीने ही बचे थे, क्योंकि उनके पेरेंट्स भी उनको अपने साथ इससे ज्यादा रहने के लिए परमिशन नहीं दे रहे थे। 200 से भी ज्यादा जॉब्स में अप्लाई करने के बाद भी उन्हें कहीं से जॉब नहीं मिली। वो पूरी तरह से टूट गए थे। एक दिन ग्रांट अपनी बैकयार्ड में एक ट्री के नीचे बैठे हुए थे और अपनी ऐसी बुरी हालत के बारे में सोच रहे थे। उस दिन ग्रांट एक ऐसा गोल सेट करते हैं जो प्रैक्टिकली कई लोगों के लिए इम्पॉसिबल हो सकता है। ग्रांट डिसाइड करते हैं कि वो नेक्स्ट पांच सालों में कुछ भी करके financial freedom हासिल करना चाहते हैं और अपनी पूरी लाइफ ऐसे ही पैसों के लिए काम नहीं करना चाहते। फिर थोड़ी कैलकुलेशन करते हैं, तब ग्रांट फाइंड आउट करते हैं कि उन्हें फाइनेंशियली फ्री होने के लिए वन मिलियन डॉलर्स की जरूरत पड़ेगी। अगले पांच सालों के लिए ग्रांट बहुत ही हार्ड वर्क करते हैं, सारे फाइनेंशियल बुक्स को भी पढ़ लेते हैं और जब पांच साल कंप्लीट होते हैं तब ग्रांट वन मिलियन डॉलर्स जितना अमाउंट हासिल कर लेते हैं और फिर कभी वापस मुड़ के नहीं देखते। दोस्तों, इस एग्जाम्पल से आप समझ गए होंगे कि गोल सेटिंग की पावर कितनी है। अब स्टेप नंबर टू की बात करते हैं, वो है save and invest. Financially freedom हासिल करने के लिए अगली सीढ़ी पैसों को सेव करना और उनको सही जगह इन्वेस्ट करना है। अगर आपने पैसों को सेव और इन्वेस्ट करने की आदत नहीं डाली तो आप हमेशा ही स्ट्रगल करते रह जाओगे और आपको फाइनेंशियली फ्री होने के लिए लाखों रुपए की सैलरी की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। और आप ज्यादा कमा रहे हो तो और भी अच्छा है, लेकिन आप महीने के कुछ हजार रुपए को सेव करके भी और उन्हें अच्छी जगह इन्वेस्ट करके जहां से आप बैंक एफडी से ज्यादा रिटर्न कमा सकते हो तो आप लॉन्ग रन में अच्छी वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। चलो मैं आपको कैलकुलेशन के साथ समझाने की कोशिश करता हूँ। अब हम मान के चलते हैं कि आप पंद्रह हजार की सैलरी अभी कमा रहे हो, जो कि आराम से आपको किसी भी फील्ड में मिल सकती है। तो इतनी सैलरी में से आप अपना खर्चा वगैरह निकाल के महीने के चार हजार रुपये भी बचा लेते हैं। शर्त यहाँ यह है कि जैसे जैसे आपकी सैलरी इंक्रीज होगी तो आपको अपने खर्चों को इंक्रीज नहीं करना है, बल्कि इन्वेस्टमेंट अमाउंट को इंक्रीज करना है। तो अभी हम मान के चलते हैं कि आने वाले सालों में आपकी सैलरी में भी दस परसेंट से बढ़ोतरी होगी, जिसे आप इन्वेस्टमेंट में ही यूज करेंगे। तो दोस्तों, मैं अब आपको एक जादू दिखाता हूँ।
आपने शुरुआत में जो चार हजार रुपये इन्वेस्ट किए हैं वो हर महीने, पूरे साल और हर साल आप इस अमाउंट को 10 परसेंट तक बढ़ाते गए और आपने ऐसा कोई गलती किए बिना 25 सालों तक किया और आपको उसका एवरेज रिटर्न जो आपको अपने इन्वेस्टमेंट पर ओनली 50 परसेंट रिटर्न मिला, 25 साल बाद जो अमाउंट बना होगा वो होगा 2.6 करोड़ रुपीस, मतलब ढाई करोड़ के आसपास। और ये इतनी बड़ी अमाउंट बनी मात्र 4000 की इन्वेस्टमेंट की शुरुआत करके। और दोस्तों यही है कंपाउंडिंग का मैजिक। लेकिन आप ये सोच रहे होंगे कि 15% का रिटर्न हम कैसे लाए। दोस्तों इसके बारे में डिटेल में हम वीडियो लाने वाले हैं जिसमें हम इन्वेस्टिंग के बारे में ज्यादा जान सके। अभी हम बढ़ते थर्ड स्टेप की तरफ। थर्ड स्टेप है डिसिप्लिन एंड पेशेंस, जो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। यूएस में ये जानने के लिए एक सर्वे किया गया कि पिछले 30 सालों में वो कौन लोग हैं जिन लोगों ने सबसे ज्यादा वेल्थ क्रिएट करी है, मतलब कि किन लोगों ने अपने इन्वेस्टमेंट पर सबसे ज्यादा रिटर्न्स लिए हैं। जब सर्वे का रिजल्ट मिला तो वो देखकर खुद सर्वे करने वाली कंपनी भी हैरान थी, क्योंकि जिन लोगों ने सबसे ज्यादा वेल्थ बनाई थी उन लोगों में से ज्यादातर लोग इन्वेस्टमेंट करने के बाद मर गए थे। थोड़ा सुनने में ये अजीब लग सकता है, लेकिन इस एग्जाम्पल के द्वारा मैं आपको ये बता रहा हूँ कि जो लोग अपने निवेश को लंबे समय तक होल्ड करते वही अच्छा प्रॉफिट बनाते। जैसे कि सर्वे के मुताबिक जो लोग मर गए थे उन्हीं लोगों ने अपने इन्वेस्टमेंट के साथ कुछ छेड़छाड़ नहीं की थी, इसीलिए उन लोगों ने सबसे ज्यादा वेल्थ क्रिएट करी है, इसीलिए वो कंपाउंड होती रही। बहुत सारे लोग गोल सेट करते हैं, फिर पैसों को सेव और इन्वेस्ट करना भी शुरू कर देते हैं, लेकिन फिर डिसिप्लिन और पेशेंस ना होने के कारण गोल को चेंज कर लेते हैं या फिर गोल को भूल जाते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप शुरू-शुरू में मोटिवेट होते हैं और सेविंग भी करने लगते हैं, लेकिन जब आपको कुछ टाइम के बाद कुछ बड़ा चेंज नहीं दिखाई देता, जब आपकी इन्वेस्टमेंट उतनी स्पीड से नहीं बढ़ रही होती है, तो आप डीमोटिवेट होके इन्वेस्टमेंट छोड़ देते हैं और वापस उसी लेवल पर आ जाते हैं। वॉरेन बफेट भी कहते हैं कि ज्यादातर लोग आज इसीलिए पुअर है क्योंकि कोई भी धीरे-धीरे अमीर नहीं होना चाहता। लेकिन दोस्तों आपको अपने माइंड में ये रखना ही होगा कि अमेज़न को भी पहला प्रॉफिट अर्न करने में 15 साल लगे थे और आज के टाइम देख लो अमेज़न की एक घंटे की कमाई 60 करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। इसीलिए डिसिप्लिन और पेशेंस को इंपॉर्टेंस देना ही होगा। अगर आपको भी सक्सेसफुल होना है तो डिसिप्लिन और पेशेंस को प्रैक्टिस करना आज से ही शुरू कर दो। इस वीडियो में हमने सबसे पहले बात की, हमें पैसे की गुलामी से बाहर निकलने के लिए अपने माइंडसेट को बदलना होगा। हम तीन Simple Steps को फॉलो करके कैसे financial freedom achieve कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलना। हमारे चैनल Life Steps को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यहाँ मैं आपके साथ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो शेयर करता रहता हूँ जो आपकी नॉलेज को बढ़ाते रहेंगे। मैं आपसे मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय।